हेलो दोस्तों ये है लास्ट पार्ट आपके GST का GST Innocence Chapter 2 का लास्ट पार्ट है सर पार्ट एट जिसमें आज हम मिक्स अप्लाई के बारे बात करना चाहेंगे सर और सर एक छोट असा मैसेज देखे मैं कंटीनू करता हूं सर आज की पार्ट को वो यह कि भीया audit में सीट अपन मिलने वाले हैं सर और सर आप regular मेरे personal touch में रहने वाले हैं सर आपको जो भी problem होगी आप मेरे से directly उस group में discuss कर सकते हैं तो सर ये एक group special में बना रहा हूं सर टॉप 50 का जिसमें सर मेरी 30 seats book है सर 20 left है किसी को join करना हो सर तो please interested हो तो सर please join कर लें तो सर इसी के उपर एक topic बताता कल पता नहीं सर का नाम लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए वैसे ले लेता है सर चलता है ना मैं आपको दो तरीके से example लेता हूं आपको समिन में रहे हैं जैसे सर नीरश सर ने अभी कल एक शायद announcement की थी कि save 3000 रुपीज ऐसा करके उस उसे नहीं कुछ बताया था और उन्हो उन्हें शायद ये कहा था कि अगर आप दोनों एक साथ ले लें कुछ भी ऐसा ही था संथिंग कुछ कि आप 3000 रुपीज सेव कर लें सर लेट सपोज इसका tax rate 18% है इसका tax rate 12% है क्या दोनों का आपस में कोई belonging है क्या अगर सिर्फ और सिर्फ ये खरिदना चाहिए तो क्या इसका decision making effect करता है क्या सिर्फ ये लेना चाहिए तो इसकी decision making effect करती है answer इस नहीं दोनों का अस्तित्व अलग-अलग है दोनों का आपस में कोई relation नहीं है तो इसी को सर हम कहते है mixed supply क्या कहते हैं सर mixed supply कहते हैं लेकिन एक बात और समझे सर इसमें जो higher rate होगा उसी की supply का rate हम यह आपे taxable rate में रखेंगे हमें फरक नहीं पड़ता कि पहले वाला 0% था 5% था या 8% था या 10% था सर एक example ले रहा हो rate क्या होते है उसके discussion करेंगे भी यह ना सोचे कि master क्या बोल रहा है अभी बस यह याद रखना है कि जो higher rate होगा उसको हम ले लेते हैं मुझे पता है सर नही समझवाया मैं दोबारे समझाता हूँ let's suppose मेरी एक girlfriend है let's suppose उसका नाम सैनी है सैनी सैनी ओ हो सैनी सैनी है और उसका जो भड़े है सर वो 14 December को आ रहा है ठीके सर तो happy birthday सैनी ठीके सर God bless you advance में सर यह सब hypothetical है इसका कोई वास्तिक जीवन से कोई समझ नहीं सर मेरा सच तो यह है कि म two minutes भी सर किसी से बात करने का time नहीं मिल बाता है लेकिन फिर भी एक hypothetical example है मुझे पता है कि मेरी अगर जंड होगी तो आपको एक बार में example याद रहने वाला है तो सर मैंने क्या सोचा मैं उसके लिए एक watch लेता हूँ ठीके सर वाच का सर taxable rate था 8% मैंने सोचा कि यार ठंड या उसके लिए कोई jacket भी लेते हैं उसका rate था 10% मैंने सोचा कि यार उसके लिए एक अच्छी जी jeans भी ले लेते हैं उसका rate था 18% फिर मैंने सोचा उसके लिए एक necklace भी ले लेते हैं उसका rate था 28% ठीके सर अब होने वाला क्या है कि भीया मैंने दुकानदार से जब total rate जब मैं इंहें एक साथ ले रहा हूं मैं क्या कर रहों सर इन्हें एक साथ ले रहा हूं combine ले रहा हूं या फिर आप ये together ले रहा हूं तो फिर सर मुझे इसकी cost पड़ती है सिर्फ burst कॉसल घोज़ा विच्षई वर्म इस पर 28% का rate लग जाएगा overall पे, I think यह बात आपको समझना आगए, अब सर इसे समझते हैं और happy birthday sunny in advance कहते हैं dream girl मुझे तो खुद पता नहीं कौन है, कहां से है और यह भी नहीं पता सर, बस ऐसी आपको याद दिलाना था, तो इसलिए मैंने का ऐसी भाने आपको यह जंड मेरी होगी insult मेरी होगी, और याद आपको हो जाएगा अब आप भी नहीं भूलोगे, मैं भी नहीं भूलोगा कि 14 December को यह वाला mixing का example समझाया था, और यह आपको आप याद हो चुका है ठीक है सर वैसे जो भी हो, जहां भी हो God bless you, टेक किया अब सर यह सुनिए mix supply का सर, सुनिए क्या होता है सर, mix supply के लिए सर, यह मैंने अपने notes में डाला हुआ सर, mix supply section 8 है, यह क्या कहता है composite supply comprising two or more supplies, इसमें भी दो और more होते है, ठीक है सर, दो और more होते है one of which principle supply, एक principle होता है ठीक है सर, shall be treated as supply of such principle supply, मतलब उस principle supply को बेकने के लिए हम इस सब बेक रहे है, लेकिन इसमें problem क्या है सर, इसमें सक ध्यान से समझना है इसकी language कुछ और बोल रहे है, सबज में कुछ और आता है mix supply comprising two or more supplies, इसमें दो से ज़्यादा supply होती है, shall be treated as supply, से supply की जाती है और treat करते है supply, और इसमें जो attract करता है highest rate, उसको हम taxable rate पे ले लेते है, ठीक है सर, अब जड़ा ये पढ़ते हैं कि practice manual क्या कहता है, study material हमारा क्या कहता है, ठीक है सर, अगर ये हमने समझ लिया, तो ये खतम, और सर good news ये, सेंडे को एक घंडे का एक part आएगा सर, उसमें overall आपका finish करवा दूँगा, सर में इस topic को, ठीक है सर, उसी में मैं 100% revision डाल दूँगा, आपका, और ये आपका सर, आपको एक बार में पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा ये सर, mix supply, सर, mix supply में कहा है सर, आप चॉकलेट लेने गए, आप दूद लेने गए, आप फूर लेने गए, सबका rate अलग-अलग है, तीनों को एक साथ लेना ज़रूरी नहीं है, लेकिन दुकानदार क्या कहता है, कि अगर आप ये तीनों एक साथ तो सर, ये कह रहा है कि आप इसे identify करोगे, how to determine the particular supply is mix supply, कैसे पता चलेगा, तो सर, simple सी बात है, दोनों को एक साथ लेना कंपल सरी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ हम इस लिए ले रहे हैं, ताकि ये चीज हमें सस्ती किया है, ठीक है सर, तो कहा रहा है, supply can we make supplies if not a composite supply, वो जरूरी नहीं है एक साथ लेना, वो सिर्फ और सिर्फ पैसो को reduce करने के लिए, cause को reduce करने के लिए मैंने ऐसा किया गया है, और not naturally funded, उनका एक साथ होना जरूरी ही नहीं है, क्या जीन स्पेंट का और एक साथ होना जरूरी है, बिल्कुल नहीं है, लेकिन सस्ती पढ़ रही है सर, इसले मने ले लिए, ठीक है सर, उसके बाद सर, यहां पे सर, दो example है, वो याद रखने सर, exam में क्या होगा सर, यह case study के तौर पर आपसे पूछ लेगा, तो आपको पता होना चाहिए, सर कहा रहा है, एक shopkeeper, storage कहा रहा है, selling storage water, ठीक है सर, पानी के store करने के tanky वगरा दे रहा है आपको, bottles वगरा, along with the refrigerator, ठीक है सर, तो bottle का और refrigerator का कोई connection नहीं है, आप refrigerator लो और bottle ना लो, घर की bottle, Pepsi की bottle use करके डाल दो, तो उसको भी कोई relation तो है नहीं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ वो अपनी sale को बढ़ाने के लिए, ठीक है सर, हमें कहता है कि सर, आप bottle लोगों के अलग से तो पांचार का करच आएगा, freeze अलग से लोगों के तो 25 का overall, 30 का आएगा, लेकर हम आपको 28 का overall और लगा देंगे, आप हमसे ले लो, तो यह हो ज़्यादा सर, mix supply, दोनों का आपस में कोई relation नहीं है, दुश्मन, दुश्मन, दोस्त बरावर, इसका याद रखना सर, यह ढालोग यहां में लिख लो, दुश्मन, दुश्मन, दोस्त बरावर, क्यों, क्योंकि हमें तो अठाया मिल रही है, आपको चॉकलेट्स मिल रही है, आपको केक मिल रहा है, आपको फ्रूट्स मिल रहा है, ठीके सर, और आपको ड्रिंक भी मिल रही है, फ्रूट्जूस भी मिल रहा है, यह सब आपको मिल रहा है, लेकिन एक सिंगल प्राइस में, और एक सिंगल प्राइ है, overall आपका section 8 यहाँ पे complete होता है, तो sir I hope and really I wish कि आपको पूरा GST का chapter 2 पसंद आया हूँ sir और sir, जैसी कि मैं आपको बात बता चुका हूँ sir, audit के लिए मैं आपको बता चुका हूँ mail id sir, दुबारा से बता दू ca.hub.007 007 at the rate gmail.com और sir, audit में भी broadcast बनाऊँगा जैसे GST का broadcast है, broadcast sir जुरू join कर लिए sir, और broadcast का description जो है, वो आपको description box और comment box से मिल जाएगा वहाँ से आप join रखे, ताकि रोज जो शाम को test होते हैं, उसके question आप देख पाएं कि exam में कैसे question पूछे जाएंगे ठीके sir, इसी के साथ अलविदा चाहूँगा वीडियो पसंद आया हो, तो like करना, chapter 2 समयंग आया हो, तो comment करना, really sir I wish and I hope कि आप इस बार exam में छा जाओ sir, क्योंकि आज तक किसी ने, अब तक, मुझे तो नहीं लगता sir अब तक किसी बच्चे ने chapter to complete पढ़ा भी होगा या किसी teacher ने पढ़ाया होगा कल sir, किसी famous teacher की book मैं खरीद के लाया मैंने सोचा कि उनकी 30-40 साल का experience का फाइदा मुझे हो sir, उसमें 4 pages के अंदर ये पूरा chapter निप्टा दिया गया मेरे notes में sir, 25 है ICI के notes में 47 pages है और ये उनकी 4 pages में साल निप्टा दिया है सोचो teacher ने क्या पढ़ाया होगा मैं नाम लिए लूँगा sir I respect all teachers and I love all teachers Take care and God bless you मिलते हैं sir, कल एक revisionary video डालूँगा sir full video, full place, one hour के आसवास का और पूरा chapter sir, उसमें revise करेंगे from study material God bless you, take care and bye bye